जोतिस अचाजी सावन के मैने में भगवान सिब के उपर बिलपत्र अर्पन करने का खास महत्व है लेकिन कितने फली का बिलपत्र करना महत्वुर माना जाता है जिसे भगवान सिब परसन होते हैं तीन, चार या पांच और सबसे पहले भगवान सिब के उपर किनों ने बिलपत्र अरपन करना ये शंकर भगवान की पूजा का विशेस महत्व है। आप संकर भगवान की पूजा करते हैं, शिमलिंग के उपर आप पूजा करते हैं, तो बिलपत्र का और जल का विशेस महत्व रखा गया है। प्रिक है त्री दलम, त्री गुणाकारम, त्री नेत्रम्च, त्रदाजुधम, त्री जन्मंग, पापसंगारम, बिल्वपत्रम, शिवारपणम। ये तीन दल का जो बिल्वपत्र होता है, तीन फल्ली का वहतो अरपन होता है। लेकिन विशेश रूप से जदी आप चार दल का या पांच दल का विल्वपत्र शंकर भगवान को अरपन करते हैं, तो आपका पूजा का विशेश लाभाब को मिलता है। अब है कि तीन दल जो है वहाँ भगवान के त्रनेत्र का स्वरूप है। और त्रिगुणा का आरम आपके अंदर जो त्री शूल है, यानि तीन तरह का ताप जो है, वह समाप तो होता है तीन दल के विल्वपत्र चढ़ाने से। दैहिक, दैविक, भौतिक, तापा, ये तीन प्रकार का जो ताप है वनुस्य को, वह तीन दल के बिल्वपत्र चढ़ाने से, बिल्वपत्र अरपन करने से आपके तीन तरह का जो ताप है, वह समापत हो जाता है, वह तीन दल, और चार दल जो है, वह साक्षा, शतुर आपको चतुरवर्ग की प्राप्ति होती है आधिदेविक आधिभौतिक आध्यात्मिक ये जो चार चतुरवर्ग है फल प्राप्ति ये आपको प्राप्त हो जाता है और पंच दल जो है वह पांच दल का जो बेलपत्र है शाथ भगवान संकर जी का पंशानन भगवान संकर भगवान को पंशानन कहा गया है तो पंशानन स्वरूप या पांच मकार महा देवा महात्मानम महायोगी महे सुरह महा पापा हरेड़ देवा मकाराय नमोरमा ये पंशाक्षर मंत्र जो है या पंच मकार जो है या पंच उनका जो मस्तक है इसका स्वरूप है पांच दल का बि ब्लक्टर मिल जायार और आप संकर भगवान को अर्पन करें तो पांच दलका ब्लुपत्र आपके सभी मन्रुथों को पुरुण करके सुख संब्रधी के साथ आपका पूरा इजीवन वतित होगा इसलिए पंच दलका बिलपत्र संकर भगवान को अतिव प्रीय एफ कर दётся आई én सुंगा .